मेलघाट में कुपोषण एवं बाल मौतों का सिलसिला लगातार जारी रहने से यहां के स्वास्थ्य विभाग को अब जांच के कटघरे में खड़ा किया जा रहा है। शासन की ओर से करोड़ों रुपए यहां पर अस्पतालों के नाम से एवं आदिवासियों को स्वास्थ्य सेवा पहुंचाने के नाम से उपलब्ध करवाया जाता है, लेकिन आज भी बाल मौतों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। धारणी का उपजिला अस्पताल वैसे ही राजकारण के अखाड़े को लेकर सुर्खियां बटोर रहा है। यहाँ पर राजकारण ज्यादा और स्वास्थ्य सेवा पर कम ध्यान देने के मामले भी उजागर हो रहे हैं। धारणी के उपजिला अस्पताल में बाल रोग के तहत दो डॉक्टर यहाँ मौजूद है। यहाँ पर एसएनसीयू कक्ष में बाल रोग डॉक्टर की आवश्यकता के अनुसार दो डॉक्टर अनिवार्य बताए गए हैं, लेकिन यहाँ दोनों ही पद रिक्त बताए जा रहे हैं। इसके अलावा मौजूद डॉक्टर स्वास्थ्य सेवा देने में अपनी लापरवाही दिखा रहे हैं। धारणी के उपजिला अस्पताल में दो बालकों को उपचार के लिए भर्ती करवाया गया था, लेकिन इनके उपचार में भी यहां पर लापरवाही उजागर हुई है। उपचार के दरमियान लापरवाही करने से यह दोनों ही बालक मौत के आगोश में चले गए, ऐसा आरोप मृतक के परिवार के लोगों ने किया है। गंगा सुधा मोरेराना, जो कि बुलुम गवान के रहवासी है, इस माता ने आठ दिन के बच्चे को खो दिया। इसके अलावा सुनीता रंगलाल पाटनकर, जो कि चटवा बोर्ड की रहने वाली है, इस माता ने भी अपने 12 दिन के बालक को मौत के आगोश में जाते हुए अपनी आंखों से देखा। तो चीज घाट के एक बालक की मौत हो गई। मात्र 10 घंटों के उपचार के दरमियान तीन बाल मौतें उजागर होने से अब स्वास्थ्य सेवा पर सवाल उपस्थित हो रहे हैं। यहाँ पर आदिवासियों को दिए जाने वाली स्वास्थ्य सेवाएं पूरी तरह से उपलब्ध नहीं करवाए जाने के चलते बाल मौतों का सिलसिला आज भी जारी दिखाई दे रहा है। Vidarbha News के लिए धारणी से तस्मीन शेख एवं जुगल किशोर जायसवाल की रिपोर्ट।